शुरू करते हैं संविधान सभा, जो कि आपको पहला हो चुका था। संविधान जो भारत के संवैधानिक जो व्यवस्था थे वो पढ़ा चुके हैं। अब भारत का संविधान सभा जो है उसके बारे में चलेंगे, पढ़ेंगे। और बाहरी आवाज़ों को थोड़ा इग्नोर करिएगा तभी हो पाएगा। इसके लिए बाहरी आवाज़ों को जल्दी ठीक करने की कोशिश कर रहा हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं और फर्स्ट शुरू करते हैं और वन लाइनर, क्योंकि इंडियन ज्योग्राफी हो चुका है, अगर नहीं देखें तो जाइए प्लेलिस्ट बना हुआ है वन लाइनर, जो कि प्लेलिस्ट है BSPHCL करके और इंडियन ज्योग्राफी किया हुआ है, याद रखिएगा। अब चलेंगे इंडियन पॉलिटिकल ख़त्म करने वाले हैं, उसके बाद इंडियन हिस्ट्री, फिर इंडियन इकोनॉमी और फिर उसके बाद जो भी जितने भी पुस्तक लेखक हैं सारे होंगे और फिर साइंस आपके चलाए जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान भारतीयों की इच्छा होगा, किसके द्वारा यह कथन व्यक्त किया गया है? तो भारतीय संविधान भारतीयों की इच्छा के अनुसार होगा, यह किसके द्वारा कहा गया है या किसका कथन है या कौन व्यक्त किए हैं? तो याद रखिएगा महात्मा गांधी द्वारा। ऐसे सवाल कितने भी घुमाएं तो आप याद रखिएगा, इच्छा होगा मतलब इच्छे अनुसार होंगे, मतलब महात्मा गांधी बोलेंगे। आगे सवाल है, किसके द्वारा ब्रिटिश सरकार से मांग की गई भारतीय संविधान के निर्माण के लिए संविधान सभा का गठन किया जाएगा या किया जाए? तो याद रखिएगा किसके द्वारा भाई? तो मोतीलाल नेहरू द्वारा जो है, याद रखिएगा मोतीलाल नेहरू द्वारा ब्रिटिश सरकार से मांग की गई कि भारतीय संविधान के निर्माण के लिए संविधान सभा का गठन किया जाए। तो ब्रिटिश सरकार से मांग किए थे, कौन किए थे? मोतीलाल नेहरू किए थे, अपनी भारतीय संविधान के निर्माण की बात किए थे। आगे सवाल बनता है कि संविधान सभा के विचार का औपचारिक रूप से प्रतिपादन प्रतिपादन किसके द्वारा किया गया? तो याद रखिएगा जैसे ही संविधान की विचार की बात करें, औपचारिक बात करें, ठीक है, तो याद रखिएगा एम एन राय द्वारा किया गया था, प्रतिपादन किया गया था, सिद्धांत कहिए जो कर सकते हैं आप। तो औपचारिक रूप से ये प्रतिपादन किया गया कि हम एम एन राय द्वारा बोला गया है, याद रखिएगा संविधान सभा के विचार को औपचारिक रूप से रखने के लिए, ठीक है। आगे सवाल बोला जाए तो देखिए संविधान सभा को किसने मूर्त रूप से जो है प्रदान किया है? तो मूर्त रूप प्रदान करने वाले संविधान सभा को जवाहरलाल नेहरू का नाम आता है। मोतीलाल नेहरू जो है डिमांड किए थे ब्रिटिश सरकार से, मांग किए थे भारतीय निर्माण का, मतलब संविधान का। और दूसरा है कि विचार औपचारिक रूप से विचार कौन दिए थे? तो एम एन राय द्वारा। अगर मूर्त रूप से अगर प्रदान किए कौन भाई, यानी वास्तविक रूप से कहा जाए तो जवाहरलाल नेहरू का नाम आता है, ये याद रखेंगे। आगे सवाल है कि कांग्रेस ने किस वर्ष संविधान के निर्माण की मांग को लेकर प्रस्ताव पारित किया था? तो याद रखिए 1936 में उन जो है प्रस्ताव पारित किए थे, याद रखेंगे। तो अगर आपसे पूछा जाए कांग्रेस ने वर्ष बताइएगा 1936 जो वर्ष संविधान के निर्माण की मांग को लेकर प्रस्ताव पारित कर दिया था 1936 में।
आगे सवाल पूछता है कि किस व्यक्ति ने 1938 में, कौन से ऐसे व्यक्ति थे जो कि 1938 में वयस्क मत अधिकार के आधार पर संविधान सभा का गठन की मांग किए थे? तो और कोई नहीं, जवाहरलाल नेहरू ही हैं जो कि मांग किए थे कि वयस्क मत अधिकार, वोट देने के अधिकार पे ही ये हो, सभा गठन हो, तो वो 1938 में मांग किए थे। ठीक है, आगे सवाल अगर आपसे पूछा जाए कि किस योजना के तहत वर्ष 1942 में 1942 में यह स्वीकार किया गया कि भारत में एक निर्वाचित संविधान का गठन होगा जो युद्ध उपरांत संविधान का निर्माण करेंगे, तो याद रखिएगा क्रिप्स मिशन। क्रिप्स मिशन आया था 1942 में, उसी समय ये हुआ था और ये मांग हुआ था कि युद्ध उपरांत संविधान का निर्माण करेंगे, क्रिप्स मिशन के तहत बोला गया था। आगे सवाल आपसे पूछेगा कि संविधान सभा के गठन की मांग सर्वप्रथम जो है 1895 में 95 में अठारह सौ पंचानवे ईस्वी में किसके द्वारा प्रस्तुत की गई? तो बाल गंगाधर द्वारा, बाल गंगाधर तिलक द्वारा प्रस्तुत की गई थी। तो संविधान सभा के गठन की मांग सर्वप्रथम अगर बात करें सर्वप्रथम तो बाल गंगाधर तिलक किए थे अठारह सौ पंचानवे में, ये ध्यान रखिएगा। आगे सवाल पूछेगा कि भारत की संविधान सभा गठित करने का आधार क्या था? तो कैबिनेट मिशन प्लान था जो कि 1946 में आया था। तो आपका तो तीन सवाल बन गया। कैबिनेट मिशन कब आया? 1946 में। कैबिनेट मिशन का प्लान क्या था? तो याद रखिएगा भारतीय संविधान सभा का गठित करने का आधार माना गया था कैबिनेट मिशन। क्रिप्स मिशन और कैबिनेट मिशन में कन्फ्यूजन होता है, क्लियर कर लीजिए। क्रिप्स मिशन आएगा तो 42 कर दीजिएगा, 1942 कर दीजिएगा, और कैबिनेट मिशन आएगा तो 1946 कर दीजिएगा, ये ध्यान रखिएगा। तो कैबिनेट मिशन के अनुसार ही हमारा भारत का संविधान गठित करने का आधार माना जाता है, याद रखिएगा। वर्ष 1936 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा संविधान सभा के गठन की मांग कहाँ पर हुई या किस अधिवेशन में? तो लखनऊ अधिवेशन में हुआ था, याद रखिए 1936 में, और इसमें जवाहरलाल नेहरू का भूमिका रहा था। कैबिनेट मिशन योजना के अनुसार संविधान सभा के कुल कितने सदस्य थे? तो याद रखिए कैबिनेट मिशन कब आया था? 1946। बस सुनते जाइए, याद हो जाएगा। तो 1946 में आया था और कितने सदस्य थे? तो याद रखिएगा तीन सौ नवासी सदस्य थे, मतलब थ्री एट नाइन याद रखिएगा सदस्य थे, मतलब थ्री हंड्रेड एटी नाइन। चलिएगा आगे सवाल आपसे पूछेगा, इसमें देखिएगा सदस्य और भी हैं, जैसे संविधान सभा के विभिन्न प्रांतों के लिए दो सौ बानवे सदस्य का निर्वाचन होना था। इनमें से कांग्रेस के कितने प्रतिनिधि निर्वाचित होकर आए? तो याद रखिए 208 जो हैं सदस्य बन के आए थे कांग्रेस सदस्य के, कांग्रेस जो कांग्रेस के पार्टी के थे वो आए थे 208 सदस्य प्रतिनिधित्व निर्वाचित हुए थे, याद रखिएगा। और 292 सदस्य टोटल थे, जिसमें से 208 तो सिर्फ कांग्रेस का है। आगे है कि पूर्ण गठन के पश्चात, पूर्ण गठन जब होना था उसके पश्चात उन्नीस सौ सैंतालीस में याद रखिएगा संविधान सभा के सदस्यों की संख्या कितनी थी? दो सौ निन्यानवे, मतलब तीन सौ से एक कम था, दो सौ निन्यानवे है, याद रखिएगा।
फिर पूछता है कि पूर्ण गठित संविधान सभा में देशी रियासतों के लिए कितने प्रतिनिधित्व थे? तो देशी रियासतों की बात किया जाए तो सत्तर ही थे, ज़्यादा नहीं थे, सत्तर प्रतिनिधित्व थे। लेकिन टोटल पूछा जाए तो कितने थे? दो सौ निन्यानवे थे। याद रखिएगा, उसमें से अगर पूर्ण गठित संविधान सभा के देशी रियासत की बात करेंगे तो सत्तर थे। आगे सवाल पूछता है पूर्ण गठित संविधान में विभिन्न प्रांतों के कितने प्रतिनिधित्व थे? तो देखिए दो सौ निन्यानवे तो थे, जिसमें से सत्तर देशी थे। और इसमें अगर पूछा जाए विभिन्न प्रांतों की बात करें दो सौ उनतीस सदस्य थे, प्रतिनिधित्व थे, याद रखिएगा। तो अगर विभिन्न प्रांत की बात होगी तो दो सौ उनतीस, अगर देशी रियासत की बात होगी तो सत्तर सदस्य थे, और टोटल पूछेगा दो सौ निन्यानवे होंगे। आगे सवाल आपसे पूछता है कि संविधान सभा के सदस्यों को किसने अप्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित किया? तो प्रांतों के विधानसभा ने जो है अप्रत्यक्ष रूप से जो है निर्वाचित किया था। तो संविधान सभा के सदस्यों को किसने अप्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित किया? तो याद रखिएगा प्रांत के विधानसभा ने किया था। संविधान सभा में किस प्रांत का प्रतिनिधित्व सबसे अधिक है? तो याद रखिए संयुक्त प्रांत का प्रतिनिधित्व जो है उस समय सबसे अधिक है, याद रखिएगा। तो संविधान सभा के किस प्रांत का प्रतिनिधित्व जो है सबसे अधिक था? तो संयुक्त प्रांत का था, ये ध्यान रखिएगा। आगे सवाल है किस क्षेत्र के बी आर अंबेडकर का संविधान सभा में निर्वाचन हुआ था? मतलब किस क्षेत्र से, ये सवाल पूछता है तो पश्चिम बंगाल से हुआ था, याद रखिएगा। तो आपसे पूछा जाएगा कि किस क्षेत्र से बी आर अंबेडकर का संविधान सभा में निर्वाचन हुआ, तो पश्चिम बंगाल से हुआ था, याद रखेंगे, वेस्ट बंगाल। आगे सवाल पूछता है कि संविधान सभा का चुनाव किस आधार पर हुआ? तो याद रखिएगा वर्गीय मत अधिकार पर हुआ था, याद रखिएगा। वर्गीय मत अधिकार पर क्या हुआ था? संविधान सभा का चुनाव रखा गया था, याद रखेंगे। ये सवाल आपसे पूछता है। आगे सवाल पूछेगा कि भारतीय संविधान को किसने बनाया? तो संविधान सभा ने बनाया था। यही कन्फ्यूजन होता है, लगता है कोई व्यक्ति ने बनाया, भारतीय संविधान सभा ने ही बनाया था। तो भारतीय संविधान को किसने बनाया? तो भारतीय संविधान खुद बनाया था, ऐसे बोल सकते हैं। संविधान सभा के लिए चुनाव कब संपन्न हुआ? तो याद रखिएगा उन्नीस सौ छियालीस में संपन्न हुआ था, याद रखिएगा उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी में संपन्न हुआ था। तो संविधान सभा के लिए चुनाव कब संपन्न हुआ? उन्नीस सौ छियालीस में हुआ। संविधान सभा की प्रथम बैठक कब की गई? तो याद रखिएगा नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को की गई थी, याद रखिएगा। तो कब किया गया? नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को किया गया, याद रखिएगा। तो ये पूछेगा कि संविधान सभा की प्रथम बैठक कब की गई? तो 9 दिसंबर 1946 को। और याद रखिएगा 1946 में क्या आया था? कैबिनेट मिशन आया था, ये भी याद रखिएगा। आगे सवाल आपसे पूछेगा संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन कहाँ हुआ? तो दिल्ली में हुआ था। तो देखिए प्रथम अधिवेशन अगर आपसे पूछे तो दिल्ली में, और बैठक भी वही प्रथम हुआ था, 9 दिसंबर 1946 को ही हुआ था, तो दिल्ली में ही होगा। आगे सवाल है कि संविधान सभा के उद्घाटन जो है अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? तो सच्चिदानंद सिन्हा ने की थी, याद रखिएगा। इसलिए कहा जाता है प्रथम बैठक के अध्यक्ष कौन है, मतलब अध्यक्ष कौन थे? सच्चिदानंद सिन्हा थे, याद रखिएगा। तो उद्घाटन अधिवेशन की अध्यक्षता कौन किए थे? तो याद रखेंगे ये थे सच्चिदानंद सिन्हा। आगे पूछेगा संविधान सभा के अस्थायी सदस्य अगर पूछेगा, अस्थायी अध्यक्ष पूछेगा तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, अस्थायी रूप से पूछेगा तो डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा थे, जो कि आप देख रहे हैं कि उद्घाटन अधिवेशन के पहले कहिए, प्रथम कहिए, जो कहना है सच्चिदानंद सिन्हा थे और अस्थायी थे, याद रखेंगे। अस्थायी हमारे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, याद रखेंगे। ये पूछता है। टेबल जो है इसको हम लास्ट में करेंगे क्योंकि टेबल लास्ट में ही किया जाता है। आगे सवाल है कि संविधान सभा का संवैधानिक सलाहकार किसे नियुक्त किया गया था? तो याद रखिए बी एन राव को किया गया था। अगर आपसे पूछेगा संविधान सभा का संवैधानिक सलाहकार अगर पूछे आपसे तो किसे बताइएगा? बी एन राव को बताइएगा। अगर आपसे पूछेगा संविधान के विभिन्न पहलुओं के अध्ययन हेतु संविधान सभा ने कितनी समितियां नियुक्त की थी? तो याद रखिएगा तेरह समितियां नियुक्त की थी, याद रखेंगे। कितना? तो तेरह समिति नियुक्त किया गया था, ये भी सवाल पूछता है। आगे पूछेगा संविधान सभा के प्रारूप समिति की नियुक्ति कब की गई थी? तो उनतीस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को किया गया था। तो उनतीस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को क्या किया गया था बता सकते हैं? तो याद रखिएगा संविधान सभा के प्रारूप समिति की नियुक्ति की गई थी उनतीस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को। आगे सवाल पूछता है भारतीय संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे B R Ambedkar ji, doctor B R Ambedkar को माना जाता है, याद रखेंगे। तो भारतीय संविधान सभा के प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन हैं? बी आर अंबेडकर जी हैं, ये ध्यान रखिएगा। आगे सवाल आपसे पूछता है संविधान सभा के प्रारूप समिति के सदस्यों की संख्या कितनी थी? तो सात थी, हमेशा याद रखिएगा। तो प्रारूप समिति के भाई अध्यक्ष कौन थे? B R Ambedkar. अब प्रारूप समिति के सदस्य अगर पूछे, संख्या पूछे तो सात, याद रखिएगा। प्रारूप समिति की अगर बात करें तो याद रखिएगा उनतीस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, याद रखेंगे। इससे क्वेश्चन बनता है इसलिए मैंने इसे रिपीट किया है। तो प्रारूप समिति के नियुक्ति कब हुई? उनतीस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को। इसके अध्यक्ष कौन है भाई? तो याद रखिए बी आर अंबेडकर जी है। इसके सदस्य कितने हैं प्रारूप समिति के? तो याद रखेंगे सात हैं। अगर पूछे संविधान सभा के प्रारूप समिति के समक्ष प्रस्तावना का प्रस्ताव किसने दिया? जवाहरलाल नेहरू ने दिए थे। प्रारूप समिति जो हुआ था उसकी समक्ष प्रस्तावना दिए थे जवाहरलाल नेहरू दिए थे, ये ध्यान रखिएगा। संविधान सभा में सभी निर्णय किस आधार पर लिया जाता है? सहमति और समायोजन के तहत, मतलब सहमति हो और समायोजन दोनों के आधार पर लिया जाता है। क्या लिया जाता है? संविधान सभा के सभी निर्णय का आधार। आगे सवाल बनता है संविधान सभा के उद्देश्य प्रस्ताव जो है किस किसने प्रस्तुत किया? तो जवाहरलाल नेहरू। देखिए प्रारूप समिति B R Ambedkar. उद्देश्य प्रस्ताव याद रखेंगे जवाहरलाल नेहरू, याद रखेंगे, कोई दिक्कत नहीं। आगे पूछा जाएगा कि भारतीय संविधान सभा में संघीय शक्ति समिति के अध्यक्ष कौन, कौन थे या कौन किए थे, तो पंडित जवाहरलाल नेहरू। तो देखिए उद्देश्य प्रस्ताव पंडित जवाहरलाल नेहरू, संघीय शक्ति समिति पंडित जवाहरलाल नेहरू अध्यक्ष थे, है ना। याद रखेंगे। बाहरी आवाज़ों को थोड़ा इग्नोर करिएगा, क्षमा चाहते हैं, क्या कर सकता हूँ, अगर मैं इसमें चाहूँ तो वीडियो एडिटिंग करके डाल सकता हूँ, लेकिन मैं चाहता हूँ नहीं, जो है जो है ओरिजिनल होगा। भारत को किस भारत को एक संविधान देने का प्रस्ताव जो है कब संविधान सभा द्वारा पारित किया गया था? तो 22 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को किया गया था। तो कब किया गया था? 22 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को किया गया था, याद रखेंगे। तो 22 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को क्या किया गया भाई, ये सवाल याद रखिए, बार बार पूछते पूछ देता है कि भारत को एक संविधान देने का प्रस्ताव कब संविधान सभा द्वारा पारित हुआ, तो 22 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को ये पारित हो गया था कि हम भाई संविधान के लिए देंगे। संविधान निर्मात्री सभा में झंडा समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो देखिए ये सवाल पूछेगा कि झंडा समिति के अध्यक्ष कौन है, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हैं, जो कि अस्थायी अध्यक्ष थे, याद रखेंगे। आगे सवाल पूछता है कि राष्ट्रीय झंडा की अभिकल्पना को भारत की संविधान सभा में कब ग्रहण किया गया? तो जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को किया गया था। तो जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को क्या किया गया था कि झंडा को हम लोग अपना लिए थे, अभिकल्पना के जो है भारत संविधान ने ग्रहण कर लिया था, याद रखिएगा जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को। भारत की संविधान सभा द्वारा राष्ट्रीय झंडा के डिजाइन को कब स्वीकार किया गया था? तो 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को, जो कि सेम ही है, ग्रहण जब करेंगे उसी समय किया गया था, तो 22 जुलाई याद रखिएगा, 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस माना जाता है, याद रखेंगे, भूलेंगे नहीं। अगर आपसे पूछे भारतीय संविधान को आंशिक रूप से कब लागू किया गया, तो आंशिक रूप से अगर पूछ दे लागू करने की बात, मतलब चर्चा हो गया कि हाँ हम अब लागू कर देंगे, तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को याद रखिएगा, छब्बीस नवंबर, छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को बोला जाता है कि लागू कर दिया गया। आंशिक रूप से कहने का मतलब कि अगर जैसे अभी चर्चा हुआ, सदस्य लोग मतलब मान लिए कि हाँ चलिए छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को हम इसे मान लेते हैं, लेकिन पूर्णतः छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को हम लोग पूर्णतः सभी देश में फैला दिए कि अब इसे ही मानेंगे, है ना, पूरा देश मानेगा। चलिएगा, संविधान सभा के कितने उपस्थिति सदस्यों ने संविधान पर हस्ताक्षर किया था? तो दो सौ चौरासी लोग जो है हस्ताक्षर किए थे, याद रखिएगा, ठीक है, 284 याद रखिएगा हस्ताक्षर किया गया था। संविधान सभा द्वारा अंतिम रूप से पारित संविधान में कुल कितने अनुच्छेद और अनुसूचियां थी? तो याद रखिएगा तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद, आठ अनुसूचियां थी, याद रखिएगा। तो तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद हैं, आर्टिकल हैं और आठ अनुसूचियां हैं, याद रखेंगे। तो अगर आपसे पूछा जाए संविधान सभा द्वारा अंतिम रूप से पारित संविधान में कुल कितने अनुच्छेद अनुसूचियां थी, तो याद रखिएगा शुरू में अगर पूछा जाए तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद हैं और आठ अनुसूचियां थी, याद रखिएगा, जो कि अभी भी इसे माना जाता है। अनुसूचियां बढ़ गई है लेकिन ये माना अनुच्छेद अभी भी उतना ही माना जाता है, इसे बढ़ा के चार सौ कर दिया गया है।
संपूर्ण भारतीय संविधान के निर्माण में संविधान सभा को कितना समय लगा था? तो संविधान सभा, सभा बनने में दो वर्ष लगे थे, ग्यारह माह अठारह दिन लग गए थे। तो दो टू इयर्स हो गए थे, इलेवन मंथ हो गए थे और एटीन डेज हो गए थे, याद रखिएगा। तो दो वर्ष अठारह माह अठा सॉरी ग्यारह माह अठारह दिन हो गए थे, हमेशा याद रखिएगा। ये पूछता है, ठीक है, <clears throat> सॉरी। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संविधान सभा अंतिम रूप से किस दिन आखिरी बार मिला? तो याद रखिएगा 24 जनवरी 1950 को। मतलब अगर आपसे पूछे, एक मिनट रुकिएगा, ठीक है, इस चीज़ को मैंने बोला था कि संविधान सभा अंतिम रूप से किस दिन आखिरी बार मिली, तो याद रखिएगा चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को बोला जाता है कि आखिरी दिन आखिरी बार मिली है, क्योंकि 24 जनवरी 1950 को और लागू पूर्णतः हो गया। यहाँ पे देखिए किस दिन से संविधान सभा का अंतरकालीन संसद के रूप में अभिभार हुआ, मतलब अभिभार मतलब लागू हो गया पूरे देश में, तो 26 जनवरी 1950 को हो गया था। अंतिम रूप से उसे देखा गया 24 जनवरी 1950 को, मतलब एक तरह से बातचीत हुई और याद रखिएगा 26 जनवरी 1950 को पूर्णतः लागू हो गया है। तो इसलिए 26 जनवरी को ऐसा कुछ देता नहीं है, 26 जो है जनवरी देता है। आगे सवाल पूछता है भारत के भारत के लिए संविधान सभा की रचना हेतु संविधान सभा का विचार सर्वप्रथम किसने प्रस्तुत किया था? तो स्वराज पार्टी में 1934 में किया गया था, याद रखिएगा। तो स्वराज पार्टी बना था जो कि जवाहरलाल नेहरू का था, जवाहरलाल नेहरू बोल रहा हूँ, मतलब नेहरू जी का था, याद रखिएगा। इसमें पंडित नेहरू का भूमिका आता है, जवाहरलाल नेहरू का भी भूमिका आता है, सबका आता है, तो याद रखिएगा। इसमें याद रखिएगा पिता और दोनों पुत्र दोनों मिलकर किए थे स्वराज पार्टी का गठन, याद रखेंगे। तो स्वराज पार्टी का उन्नीस सौ चौंतीस में इसकी बात है, विचार का सर्वप्रथम प्रस्तुति की गई थी। आगे सर सवाल है कि भारत के संविधान का निर्माता किसे माना जाता है? तो बी आर अंबेडकर को माना जाता है निर्माता के रूप में, याद रखिएगा। भारतीय संविधान सभा में कुल कितने महिलाएं थी? तो पंद्रह महिलाएं थी, याद रखेंगे। कितनी महिलाएं? पंद्रह महिलाएं उस समय थी, याद रखेंगे। संविधान सभा में किस देशी रियासत जो है के प्रतिनिधित्व में भाग नहीं लिया था? तो हैदराबाद जो है भाग नहीं लिया था, इसे तो जबरदस्ती कब्जा कर लिए थे, ठीक है, ऐसे याद कर सकते हैं। तो ये तो हो गया आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन है संविधान की प्रस्तावना, विशेषताएं, स्रोत एवं भाग। तो इस तरह से सारे सीरीज करवा दिए जाएंगे जो कि वीकली भी डाल दिया जाएगा। अब चलते हैं जिसमें महत्वपूर्ण समिति होते हैं जो कि पूछा जाता है। तो संविधान सभा की प्रमुख समितियां और उसके अध्यक्ष कौन-कौन हैं, ये पूछता है, डायरेक्ट क्वेश्चन पूछता है। तो देखिए नियम समिति की अगर बात करेंगे ना हम लोग तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद से मिलेंगे। किन से मिलिएगा? अब तो है नहीं, चलेंगे मिलने ऊपर सॉरी जोक कर रहा हूँ। नियम नियम समिति की अध्यक्षता की बात करेंगे तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हैं। संचालन समिति की अगर बात करें तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद है। तो दो तो आपके डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी हैं। किसके? नियमन समिति और संचालन समिति। नियम समिति और संचालन समिति के भाई हमारे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, ये याद रखेंगे। एक है प्रा प्रादर्श सॉरी परामर्शदात्री, नाम ही है यहाँ पे, क्या है थोड़ा सा हो जाता है, जैसे सुन लीजिए क्या बोलते हैं, पराम सर दात्री, ठीक है, परामर्श दात्री बोलते हैं इसे, तोड़ के देखे पढ़ लिया आसान हो गया। तो याद रखिएगा परामर्श दात्री समिति के अगर अध्यक्ष की बात करेंगे तो हम सरदार वल्लभ भाई पटेल को करेंगे। तो सरदार वल्लभ भाई पटेल क्या थे? परामर्श दात्री का समिति के अध्यक्ष थे, परामर्श देते थे, दात्री समिति एक अध्यक्ष बनाए थे, जो कि समिति बनाए थे उसके अध्यक्ष थे सरदार वल्लभ भाई पटेल थे। एक समिति बनती है प्रांतीय संविधान समिति, जो कि सरदार वल्लभ भाई पटेल का था, और ये भी परामर्श दात्री समिति भी सरदार वल्लभ भाई पटेल का है। तो ये दोनों जो है याद रखिएगा सरदार वल्लभ भाई पटेल का है। जैसे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का नियम नियम समिति और संचालन समिति है, याद रखेंगे। उसी तरह इनका भी परामर्श दात्री और प्रांत संविधान समिति है, याद रखेंगे। आगे सवाल है केंद्रीय अधिकार समिति की अध्यक्षता कौन है? पंडित जवाहरलाल नेहरू हैं, याद रखेंगे। ये भी दो समिति बनाए थे, केंद्रीय समि केंद्रीय संविधान समिति या राज्य समिति कहिए तो पंडित जवाहरलाल नेहरू ही थे, याद रखिएगा दोनों के यही थे। जैसे नियमन समिति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, संचालन समिति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, परामर्श परामर्शदात्री समिति सरदार वल्लभ भाई पटेल, प्रांतीय समिति अगर पूछे सरदार वल्लभ भाई पटेल, और अगर पूछते केंद्रीय अधिकार समिति अगर पूछे पंडित जवाहरलाल नेहरू, और केंद्रीय संविधान समिति या राज्य समिति की बात करें, ये भी अध्यक्षता कौन के थे? पंडित जवाहरलाल नेहरू। अगर प्रारूप समिति की बात करें तो हम जानते हैं बी आर अंबेडकर को, अभी जस्ट पढ़े हैं, बी आर अंबेडकर को उनतीस अगस्त माना जाता है कि आया था। झंडा समिति की बात करेंगे तो जे पी कृपानी का नाम आता है, याद रखेंगे। तो झंडा समिति कौन है अध्यक्ष? तो जे पी कृपानी है। और प्रारूप समिति कौन जो है संबंधित कौन है? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर हैं, याद रखिएगा। और आपका लास्ट बनता है मौलिक अधिकार। मौलिक अधिकार उप समिति के अध्यक्ष की अगर बात करें तो जे पी कृपानी का नाम आता है, याद रखिएगा। किसका आता है? जे पी कृपानी जी का नाम आता है, याद रखेंगे। तो आपसे अगर पूछ दे कोई कि मौलिक अधिकार का जो है समिति के कौन है, जे पी कृपानी जी हैं, याद रखिएगा। अल्पसंख्यक उप समिति के अध्यक्ष कौन है? तो एच सी मुखर्जी जी हैं, याद रखिएगा। एच सी मुखर्जी जी का नाम आता है, याद रखेंगे। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। अच्छा लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब लाइक करना ना भूलेंगे। इसके teligram में आपको दे दिया जाएगा, प्लीज़ teligram को ज्वाइन कर लें। और डेली रात के नौ बजे आपका क्यूज चलता है, दस से पंद्रह मिनट ज़रूर से ज़रूर करें, क्योंकि वो फ़ायदा करेगा आपके एग्ज़ाम के लिए। जय हिंद, जय भारत।